latest news अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें।
दोस्तों, राम मंदिर को लेकर एक बड़ा बयान सामने आया है। ओवैसी की पार्टी के नेता ने दी मोदी योगी के सिर कलम करने की धमकी। 29 नवंबर को ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम द्वारा लखनऊ में मुस्लिम आरक्षण को लेकर एक जनसभा बुलाई गई थी, जिसमें हर शहर में उनकी पार्टी के कार्यकर्ता प्रचार प्रसार में जुड़े हुए हैं। लेकिन शहर में पार्टी के एक नेता ने सभा के दौरान राम मंदिर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर विवादित बयान देते हुए मंच से ही सिर कलम करने की धमकी दे दी। ये वीडियो तेजी से वायरल हुआ तो पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए आरोपी एआईएमआईएम के नेता की गिरफ्तारी के प्रयास किए तो वो फरार हो गए। मामला 23 नवंबर का है, जिसमें नागफनी क्षेत्र की एक सभा के दौरान यह भाषण दिया गया था। एआईएमआईएम के नेता गुलाम मुस्तफा ने राम मंदिर मामले को लेकर Pm Modi और उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को खुली धमकी दे डाली थी। गुलाम मुस्तफा मुरादाबाद के नागफनी में एआईएमआईएम की जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इसके बाद उन्होंने राम मंदिर मामले को लेकर विवादित बयान दे दिया। गुलाम मुस्तफा ने कहा, हिंदुस्तान का मुसलमान babri masjid की जगह राम मंदिर किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेगा। होश में आ जाए वो फिरका परस्त ताकतें, वो RSS, शिवसेना, बजरंग दल और श्री राम सेना। जिस दिन अली की सेना निकल गई, इन्हें कोई देखने वाला नहीं होगा। गुलाम मुस्तफा ने आगे कहा, babri masjid हमारे दिलों की धड़कन है, हमारे बुजुर्गों की बनाई गई babri masjid है। मोदी और योगी याद रखो, अगर तुमने मंदिर बनाने की कोशिश की तो तुम्हारे हाथ तोड़ दिए जाएंगे, तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। गुलाम मुस्तफा का ये भाषण सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। हम आपको बता दें कि गुलाम मुस्तफा इस तरह के भड़काऊ भाषण और सार्वजनिक धमकी के मामले को लेकर पहले भी जेल जा चुके हैं। पुलिस ने मामला दर्ज करके उनकी गिरफ्तारी के लिए उनके घर पर दबिश दी, जिसमें वो फरार हो गए। तो दोस्तों, अभी के लिए हमारी इस न्यूज में इतना ही। आपको हमारी ये न्यूज कैसी लगी आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मिलते रहे हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।